और मेरे भाई क्या हाल है यार? तो यार अगेन आ चुके हैं एक और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में वापस। एंड बिलीव करना, ये आपके लाइफ की ना सबसे चेंजिंग, मतलब लाइफ की चेंजिंग वीडियो होने वाली है। हो सकता है इस वीडियो को देखने के बाद ना आपका गेम खेलने का जो तरीका है बिल्कुल ही चेंज हो जाए। अगर आप एक एवरेज प्लेयर हो या आपको लगता है कि आप बिलो एवरेज हो, तो आपका बिल्कुल ही गेम खेलना जो तरीका होता है ना वो बिल्कुल चेंज हो सकता है। आप बिल्कुल प्रो की तरह बिहेव करने लग जाओगे। इसीलिए कहते हैं कि भाई आप गेम सिर्फ लोग क्या करते हैं, आप में से बहुत से लोग क्या करते होंगे, बहुत से प्लेयर्स ऐसे होंगे जो सिर्फ खेलते होंगे, खेलने पे फोकस करते हैं। देखो खेलना अच्छी चीज़ है मैं मानता हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं खेलने से ज़्यादा ना आपको स्किल्स सीखने चाहिए। स्किल्स मतलब आपको स्किल्स प्रैक्टिस करनी चाहिए, कोई नई चीज़ सीखो, ठीक है। तो मेरे भाई इस वीडियो के शुरुआत में मैंने आपको कुछ थोड़ा सा बेसिक सा आइडिया दिया है कि सिर्फ खेलने पे फोकस मत करो, कुछ स्किल सीखने पे फोकस करो, नई चीज़ें अप्लाई करो, तब जाके आपकी गेमिंग स्किल्स बढ़ेंगी और आप अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। एवरेज बन के मत रहो। गेम के अंदर आज के डेट में हर कोई कॉम्पिटिशन दे रहा है, अच्छे खासे टक्कर दे रहा है, तो आपको भी कहीं ना कहीं अच्छे लेवल के साथ, अच्छे स्किल के साथ आना ही पड़ेगा। देखो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जायरो प्लेयर के बारे में और नॉन जायरो प्लेयर के बारे में। जितने भी मेरे भाई हैं, आप में से बहुत से लोगों को डाउट होता होगा कि आपको जायरोस्कोप के साथ खेलना चाहिए या फिर विदाउट जायरोस्कोप खेलना चाहिए। और यही सेम चीज़ मेरे साथ भी हुआ करती थी जब मैं भी प्ले करता था। तो यही सोचता था कि यार जायरो प्लेयर्स ही प्रो प्लेयर्स कहलाते हैं या फिर उनके पास ही सबसे बढ़िया स्किल्स होते हैं और उनसे कभी जीतना पॉसिबल नहीं है। तो चलिए आज की इस वीडियो के अंदर हम इसी टॉपिक पर डिस्कस करेंगे कि जायरो बेस्ट है या फिर नॉन जायरो ही बेस्ट है, दोनों के प्लस एंड दोनों के नेगेटिव पॉइंट्स क्या क्या है, बेनिफिट्स क्या है, लॉसेस क्या है, सारी चीजें डिस्कस करेंगे। बट एक चीज बता देना चाहता हूँ मेरे भाई, देखो इस वीडियो को देख के ना हो सकता है कि आप में से बहुत से भाई ट्राई करेंगे जायरो से नॉन जायरो पे जाने के लिए या फिर नॉन जायरो से जायरो पे जाने के लिए। एक चीज हमेशा याद रखना कि कोई भी चीज ना आप एक दिन में नहीं सीखोगे, कहीं ना कहीं आपको टाइम देना पड़ेगा, महीने देने पड़ेंगे, 15-20 दिन देने पड़ेंगे, तब जाके आप उसमें मास्टर करोगे। तो ऐसा मत सोचना कि इस वीडियो को देख लिया और आप एकदम से प्रो बन जाओगे, कहीं ना कहीं आपको शिफ्ट होने के बाद प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा, ठीक है। सबसे पहले हम नॉन जायरो की बात कर लेते हैं। देखो नॉन जायरो की थोड़ी सी जर्नी बताता हूँ। देखो जब भी फर्स्ट टाइम कोई भी, कोई भी प्लेयर गेम खेलना स्टार्ट करता है ना, तो सबसे पहले वो नॉन जायरो प्लेयर ही होता है, क्योंकि उन्हें जायरोस्कोप के बारे में पता नहीं होता और उन्हें आइडिया नहीं होता किस तरीके से यूज करना है। और सेकंड थिंग कि पबजी लाइट में इतनी सेटिंग्स होती है ना, लाइक बात करें सेंसिटिविटी की, फिर उसके बाद कंट्रोल लेआउट होता है, बंदा इन्हीं चीज़ों में एंगेज रह जाता है। वो हमेशा अपने, अपने फिंगर्स को मूव कराने में लग जाता है, सेंसिटिविटी छेड़ते रह जाता है कि भाई इधर करे, इतना रखे, उतना रखे, किसी यूट्यूबर की वीडियो देख के उसको कॉपी करता है कि उस तरीके से कर ले। तो यार इंसान इन्हीं चीज़ों में इंगेज रहता है इतना ज़्यादा कि वो ये कभी भी जायरो पर शिफ्ट ही नहीं कर पाता।
तो कहीं ना कहीं हर किसी की शुरुआत ना नन जायरो के रूप में ही होती है और इसी पे कंट्रोल पाते पाते उसे बहुत टाइम लग जाता है और वो इन्हीं चीज़ों में उलझ के रह जाता है। और जब तक वो इस पे कंट्रोल पाता है, मास्टरी करता है अपने सेंसिटिविटी पे, अपने कंट्रोल के लेआउट पे, तब उसे कहीं नन जायरो पे मजा आने लग जाता है। और जैसे ही उसे मजा आने लग जाता है, सोचता है यार नन जायरो ही बढ़िया अपने लिए, यार किसी और पे जाना क्यों है, क्योंकि यार कंफर्ट जोन आ जाता है। तो एक छोटी सी जर्नी होती है नन जायरो प्लेयर की, क्योंकि हर प्लेयर आता है और नन जायरो ही कहलाता है। नाउ हम बात कर लेते हैं नन जायरो के बेनिफिट्स के बारे में कि जो भी प्लेयर नन जायरो है, बहुत से मेरे भाई खेलते होंगे नन जायरो ही होंगे, और वो सबके बहुत से बेनिफिट्स भी हैं नन जायरो के। मैं आपको बताता हूँ। देखो सबसे पहला फायदा जो मुझे लगता है as a non gyro player जो उन्हें मिलता होगा कि वो खड़े होकर खेल सकते हैं, बैठ कर खेल सकते हैं, इवन लेट कर भी खेल सकते हैं। मतलब उनको कभी भी ऐसी दिक्कत नहीं आती कि भाई लेट के नहीं खेल सकते, बैठ के नहीं खेल सकते। दूसरा फायदा जो मुझे लगता है कि as a non gyro player मिलता होगा लोगों को, वो है उनकी स्नाइपिंग काफ़ी अच्छी हो जाती है, क्योंकि ना उनका स्नाइपिंग एक जगह पे वो परफेक्ट एम कर पाते हैं, हिलता नहीं है इधर उधर जब तक वो अपने फिंगर से मूव नहीं करते हैं। तीसरा फायदा जो उन्हें मिलता होगा वो है क्लोज रेंज की फाइट काफ़ी अच्छे तरीके से ले पाते हैं। मतलब लिटरली बता रहा हूँ, नॉन जायरो प्लेयर जो होता है ना क्लोज रेंज में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर पाता है। जब मैं भी खेलता था नॉन जायरो में तो मेरा भी क्लोज रेंज काफ़ी बहुत बढ़िया हुआ करता था, ठीक है, उंगलियों को घुमा देता था पूरी तरफ और बहुत अच्छा एम हो जाता था। अगर कोई नॉन जायरो प्लेयर है तो उसे समझ में आ रही होंगी ये चीज़ें कि इसके फ़ायदे कितने सारे हैं। अब बात करते हैं इसके नुकसान के बारे में। नुकसान क्या ही होगा, बट फिर भी आप समझो, सबसे पहला नुकसान जो मुझे लगता है कि वो हर टाइम इन्हें ना अपनी उंगलियों को इंगेज करके रखना पड़ता होगा, हर चीज़ के लिए एम करने के लिए, इधर उधर मूवमेंट देने के लिए, जब भी आप फायर कर रहे हो तो फायर रेट को कंट्रोल करने के लिए, अपने एडीएस को कंट्रोल करने के लिए, एम करने के लिए, स्नाइपिंग करने के लिए, हर टाइम ना आपको कहीं ना कहीं अपने फिंगर्स को इंगेज करके ही रखना पड़ता होगा। देखो सबसे ज़्यादा दिक्कत जो होती है वो होती है टू फिंगर वालों को, क्योंकि उन्हें दो उंगलियों के साथ ही मूवमेंट देनी होती है, स्प्रे कंट्रोल करना होता है, फिर एडीएस कंट्रोल करना होता है, सारी चीज़ें टू फिंगर के साथ ही करना पड़ता है। तो उन्हें बहुत सी सेटिंग ऐसी होती है कि उन्हें ऑटो पे नहीं रखना पड़ता होता है, सिंगल क्लिक पे रखना पड़ता है, ठीक है। पीक करते टाइम उन्हें एंगेज करना पड़ता है उंगलियों को दबा के। तो यार कहीं ना कहीं मुझे ये सारे नुकसान भी लगते हैं इस चीज़ के कि नॉन जायरो प्लेयर को मिलता है। तो यार देखो ये था फायदा और नुकसान नॉन जायरो प्लेयर का। अब बात करते हैं जायरो प्लेयर के बारे में। देखो जब भी कोई भी प्लेयर अपने कंट्रोल पे, अपने सेंसिटिविटी पे, अपने लेआउट पे मास्टरी कर लेता है, उसे समझ में आ जाता है कि मेरे इस जगह पे लेआउट में ये है, यहाँ पे फायर का ऑप्शन है, यहाँ पे पीक का है, यहाँ पे मेरा प्रोन का है, यहाँ पे जंप का है, यहाँ पे सारी चीज़ें जो उसे समझ में आनी चाहिए उसे समझ में आ जाता है जब उस पर मास्टरी कर लेता है। इसके बाद वो अपने सेंसिटिविटी पे भी मास्टरी पा लेता है सारी चीज़ों पे। या फिर किसी प्लेयर का मोबाइल सपोर्ट करता है जायरो ढंग से, मतलब ऐसा ना हो कि ढंग से सपोर्ट ना करता हो, लैग करने लग जाए या फिर सपोर्ट ना करता हो, फिर वो टू फिंगर पे खेले या फिर थ्री फिंगर पे खेले, फोर फिंगर पे खेले, अगर आपका मोबाइल सपोर्ट करता है और आपने मास्टरी कर ली अपने लेआउट सेंसिटिविटी पे, तो वहाँ पे जो नॉन जायरो प्लेयर होता है वो डिसाइड करता है कि यार मुझे जायरोस्कोप पे स्विच करना चाहिए। And believe me, non gyro player जब जायरोस्कोप पे शिफ्ट करता है ना तो उसके लिए पूरी दुनिया से चेंज हो जाती है। बट जब एक बार वो जायरो पे कंट्रोल पाना सीख जाता है, कंट्रोल पा लेता है, उसे चीज़ें इतनी आसान लगने लग जाती है कि कभी वो वापस ये नहीं सोचता है कि यार मुझे नॉन जायरो प्लेयर बनना चाहिए। क्योंकि ना जायरोस्कोप जो है ना एक तरीके से कहता है ना एक लत टाइप की है। क्योंकि अगर जायरोस्कोप में ना आपको इतना ज़्यादा कंफर्ट फील होगा, आपको एम करने में दिक्कत नहीं होगी, आपको स्नाइपिंग करने में थोड़ी बहुत दिक्कत नहीं होगी, फिर उसके बाद आप क्लोज रेंज भी आपका ठीक ठाक हो जाएगा। आपको बेसिकली अपने हाथों को एंगेज नहीं करना पड़ेगा हर चीज़ के लिए। अगर आप फायर कर रहे हो तो आपको कंट्रोल नहीं करना पड़ेगा। चलो मैं आप उस चीज़ पर बात करता हूँ, हम इसी टॉपिक पर डिस्कस कर लेते हैं कि इसके बेनिफिट्स क्या क्या हैं और इसके नुकसान क्या क्या हैं। देखो, एम फिंगर से आपको नहीं करना पड़ेगा, मतलब सबसे जो फ़ायदा मिलता है एक नॉन जायरो प्लेयर को कि भाई मतलब एक जायरो प्लेयर को तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलता है कि उन्हें अपने हाथों से एमिंग करने की जरूरत नहीं, अपना मोबाइल टिल्ट करेंगे लेफ्ट राइट, उनका एम घूमते जाएगा। एडीएस कंट्रोल वो कर सकते हैं अपने मोबाइल को टिल्ट करके, ऊपर नीचे टिल्ट करेंगे। भाई जब वो फायर कर रहे होते हैं तो सेंसिटिविटी कंट्रोल करने के लिए जब वो फायर रेट को अगर उसका बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, उन्हें फिंगर्स का यूज़ नहीं करना पड़ेगा, सीधा वो डायरेक्ट नीचे करेंगे, इस तरीके से कंट्रोल पा सकते हैं। और भी बहुत से बेनिफिट्स है अगर आप एक जायरो प्लेयर हो तो आपको ये सारी चीज़ें आप रिलेट कर पा रहे होगे इससे। और आप मुझे कंट्रोल करके मतलब आप comment करके बताना कि आपको क्या क्या बेनिफिट्स लगते हैं जायरोस्कोप के। नाउ इसके हमने बेनिफिट्स के बात कर ली, अब हम बात करते हैं इसके डिमेरिट भी कुछ कुछ हैं। देखो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट जो मुझे लगता है कि यार स्नाइपिंग के टाइम में ना काफ़ी ज़्यादा फ्लिप हो जाता है, मतलब आप एम कर के रखते हो और भाई एकदम से जब आप फायर करोगे तो कहीं ना कहीं मोबाइल हिलने की वजह से भी ना एम मतलब ऊपर नीचे हो जाता है, सबसे ज़्यादा मुझे ये लगता है। दूसरी चीज़ इसमें आप भाई लेट के नहीं खेल सकते, आपको बैठ के तो एटलीस्ट खेलना ही पड़ेगा। तो ये मतलब दो मुझे नुकसान लगते हैं इस चीज़ के। तो भाई ये तो मैंने आपको बता दी है नॉन जायरो के बेनिफिट्स के बारे में, जायरो के बेनिफिट्स के बारे में। अब बात कर लेते हैं कंक्लूजन क्या है, क्या करना चाहिए हमें। देखो डेफिनेटली 120% बोल रहा हूँ आपको ना नॉन जायरो से ना अगर जायरो पे शिफ्ट करना चाहिए। आज के डेट में हर किसी के पास तीन जीबी चार जीबी रैम वाले मोबाइल होंगे, अगर नहीं है तो दो जीबी में अगर सपोर्ट करता है तो भी आप शिफ्ट करो। आप टू फिंगर खेलते हो, फोर फिंगर खेलते हो, आपको हर जगह पे ना ये मतलब बहुत ज़्यादा हेल्प दिलाने वाली है। तो मेरे तरफ से आपके लिए रिकमेंडेशन यही रहेगा कि देखो मैंने भी ना एक डेढ़ साल के करीब ना नॉन जायरो प्लेयर के रूप में ही खेला था, लेकिन जब मुझे जायरोस्कोप के बारे में पता चला लोगों से तो मैंने ट्राई करा। स्टार्टिंग में मुझे दिक्कत आया, लेकिन अगर आप कभी भी शिफ्ट करते हो ना तो एक चीज़ हमेशा याद रखना, जैसे स्टार्टिंग में भी मैंने बोला कि भाई एक दिन में या दस दिन में आप नहीं सीखोगे, आपको बार बार मन करेगा कि यार ये बेकार चीज़ है यार, मेरे से नहीं खेला जा रहा, वापस से मैं आ जाता हूँ, वापस से नॉन जायरो प्लेयर बन जाता हूँ। बट आपको उस जगह पे स्ट्रांग बनना रहेगा, अपने माइंडसेट को बनाओ कि भाई या तो मैं गेम ही खेलना छोड़ दूंगा या तो मैं जायरोस्कोप सीख ही लूंगा। भाई आपको जायरोस्कोप सीखना ही सीखना है, बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। फिर आप टू फिंगर से थ्री फिंगर पे आ सकते हो, फोर फिंगर पे आ सकते हो, अपनी सेंसिटिविटी पे कंट्रोल पा सकते हो। सेंसिटिविटी से रिलेटेड मैंने अपने चैनल पर वीडियो डाल दी, अगर आपको देखना रहेगा डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो, या फिर सर्च भी कर लेना सेंसिटिविटी बाय MERIT GAMER करके, आपको वो भी वीडियो मिल जाएगी। अगर वीडियो अभी तक भी नहीं आई होगी तो डेफिनेटली एक दो दिन में मैं डाल दूंगा, ठीक है। तो आप वो भी देख लेना सेंसिटिविटी पे, मैंने उसमें दोनों बता रखे, नॉन जायरो की भी सेंसिटिविटी और जायरो प्लेयर की भी सेंसिटिविटी। इससे बढ़िया वीडियो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी और मिल सकता है। आपको हंड्रेड परसेंट कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी है इस वीडियो के अंदर, ताकि आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिले, मतलब आपको कहीं और जाकर टाइम स्पेंड ना करना पड़े। अगर फिर भी कोई डाउट लग रहा है comment करो। अगर आप कोई मिशन कंप्लीट नहीं कर पा रहे हो, कोई अचीवमेंट नहीं कर पा रहे हो, बहुत कम इन्वेस्टमेंट के साथ हमारे थ्रू आप अपना मन पसंदीदा टाइटल ले सकते हो। व्हाट्सअप नंबर सामने दिख रहा है, व्हाट्सअप पे मैसेज कीजिए और छोटे से अमाउंट को पे करके आप अपना मन पसंदीदा टाइटल ले सकते हो। इवन मैं आपको गाइड भी कर दूंगा वहाँ पे बहुत सी चीज़ें। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, कोई डाउट हो तो comment कर लेना। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर। अपना ध्यान रखो, अपनी फैमिली का ध्यान रखो और साथ में गेम भी खेलते रहो।